नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आप सभी का स्वागत है। मैं आज आप सभी के सामने एक नए भाग अर्थशास्त्र के साथ प्रस्तुत हूँ। आप सभी ग्यारहवीं के अर्थशास्त्र का अध्ययन कर रहे हैं, जिसको दो भागों में बांटा गया है। एक भाग है अर्थशास्त्र में सांख्यिकी और दूसरा भाग है भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास। तो बच्चों, आज जो हम प्रारंभ करने जा रहे हैं वो है अर्थशास्त्र में सांख्यिकी। जैसा कि बच्चों नाम से ही स्पष्ट है कि हम Economics के अंदर किस चीज़ की पढ़ाई करने जा रहे हैं, स्टैटिस्टिक्स, सांख्यिकी की। तो ये आपके बुक का नाम है। हमारा जो पहला अध्याय है वो है परिचय। अब परिचय किस चीज़ की है? ये जो अध्याय है ये आपको परिचय दे रहा है कि अर्थशास्त्र क्या है, अर्थशास्त्र में कौन-कौन सी क्रियाएं होती हैं, वो कैसे कार्य करता है, और दूसरा भाग है कि अर्थशास्त्र में सांख्यिकी का क्या महत्व है, हम क्यों अध्ययन कर रहे हैं सांख्यिकी का अर्थशास्त्र के अंतर्गत। तो इन्हीं सभी की चर्चाएं हम लोग अपने इस अध्याय में करेंगे। तो चलो बच्चों, आज प्रारंभ करते हैं अर्थशास्त्र क्या है। तो बच्चों, हम लोग देखते हैं कि हमारे इस अध्याय में किन-किन बिंदुओं पर ध्यान देना है और क्या मुख्य बिंदुएं हैं। तो वो बिंदुएं हैं इस प्रकार। हमें इस अध्याय में जानना है कि अर्थशास्त्र क्या है और उसकी परिभाषाएं किस प्रकार से दी गई हैं, हमारी आर्थिक समस्याएं क्या होती हैं, आर्थिक समस्याएं आखिर उत्पन्न क्यों होती हैं, अर्थशास्त्र और उसके घटक क्या है, उत्पादन के क्या कारक हैं, सांख्यिकी का क्या अर्थ है, सांख्यिकी को कितने क्षेत्रों में बांटा गया है और अर्थशास्त्र में सांख्यिकी का क्या महत्व है, क्या अर्थशास्त्र एक सही विकल्प है। इन सारी बातों की चर्चाएं हम लोग अपने इस अध्याय में करेंगे। तो चलिए हम लोग अपना अध्याय प्रारंभ करते हैं। तो पहला, अर्थशास्त्र है क्या। आप कक्षा 9 और 10 से अर्थशास्त्र से परिचित हुए हैं। ये एक सामाजिक विज्ञान का भाग है और क्लास 9th में आपको इसके द्वारा परिचित कराया गया था। तो बच्चों, थोड़े से अपने दिमाग पे जोर दें कि अर्थशास्त्र है क्या। चलिए मैं बताती हूँ। अर्थशास्त्र, हम सभी क्या हैं? मानव। और मानव की क्या होती हैं? कुछ मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं और उन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है? एक आर्थिक क्रिया करनी पड़ती है। और उसी आर्थिक क्रिया के अंतर्गत क्या होता है?
उत्पादन, उपभोग, विनिमय, वितरण, ये सारी क्रियाएं भाग लेती हैं और इन्हीं सारी क्रियाओं का अध्ययन ही कहलाता है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र के विषय में हम लोग कहते हैं कि ये एक ऐसा विज्ञान है जिसके अंतर्गत मनुष्य अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए जिन आर्थिक क्रियाओं से गुजरता है और उसके साथ-साथ वो धन का कैसे प्रयोग कर रहा है, वो हमारे संसाधन है उनका कैसे प्रयोग कर रहा है और एक आर्थिक विकास की बातों को कैसे सोच रहा है, इन सभी को माना जाता है। तो बच्चों, आपको बता दूं कि अर्थशास्त्र की जो परिभाषा है वो मुख्यतः चार रूपों में दी गई। और अर्थशास्त्र जो परिभाषा दी गई तो ये प्रश्न होता है कि अर्थशास्त्र की परिभाषा सबसे पहले प्रारंभ किसने की? तो अर्थशास्त्र की परिभाषा सर्वप्रथम एडम स्मिथ ने दी। और बच्चों, आप सबों को अच्छी तरह से पता है कि अर्थशास्त्र के जनक कौन है? तो अर्थशास्त्र के जनक है एडम स्मिथ। तो अर्थशास्त्र की जो परिभाषाएं हैं, मैंने कहा कि चार भागों में दी गई। एक ने कहा कि इसे किसके आधार पर दिया? धन के आधार पर। दूसरा मानव कल्याण के आधार पर, तीसरा था दुर्लभता और चयन के आधार पर, और चौथा आधार था विकास के आधार पर। तो यानी कि जैसे जैसे समय बदला, अर्थशास्त्र में हमारी विचारधाराएं बदली और इस तरह इनकी परिभाषाओं में अंतर आते गया। और आज हम अर्थशास्त्र का अध्ययन करते हैं और जिन्हीं सभी चीज़ों को समेकित करके पढ़ते हैं और इसके बारे में जानते हैं। तो चलो बच्चों, देखते हैं कि अर्थशास्त्र में धन के रूप में, धन के संबंध में किसने दिया और क्या परिभाषा दिया। तो अर्थशास्त्र की परिभाषा, धन संबंधी परिभाषाएं मुख्यतः एडम स्मिथ ने ही दी थी, जिन्होंने कहा था अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है। तो आपको ये जानना अति आवश्यक है कि जो शास्त्रीय अर्थशास्त्री थे, क्लासिकल इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने ही किसका परिचय दिया था? धन का विज्ञान। इसके अंतर्गत जेबीसे भी आते हैं। और आपने जो ये इमेज देखा, ये जो पिक्चर देखी, ये है हमारे एडम स्मिथ, जिन्हें क्या कहा जाता है? अर्थशास्त्र का जनक। अब ये धन का विज्ञान का क्या तात्पर्य है? क्यों अर्थशास्त्र को धन का विज्ञान कहा गया? ये इसलिए कहा गया कि इनके अनुसार मनुष्य जो है वो किसके इर्द गिर्द घूमता है? धन। क्योंकि धन के बिना कुछ नहीं हो सकता, मनुष्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकता। वो धन को ही अर्जित करता है और अपनी जितनी इच्छा शक्ति है उसे पूरा करता है, ये एडम स्मिथ ने कहा। जो एक तरह से आगे जा जाकर इसमें तर्क दिया गया कि मनुष्य के लिए धन बना है, ना कि धन के लिए मनुष्य बना है।
तो इस परिभाषा को रोका किसने? मार्शल ने। अब क्यों रोका? क्या मनुष्य सिर्फ धन कमाता है? बिल्कुल नहीं। मनुष्य जो एक सामाजिक प्राणी है वो एक समाज में रहता है और जब वो समाज में रह रहा है तो एक सामाजिक कल्याण की भावना आती है। हम सिर्फ धन नहीं अर्जित करते, हमें सिर्फ अमीर होने की इच्छाएं नहीं होती, बहुत सारे सामाजिक तथ्य होते हैं जिन पे भी कार्य किया जाता है। तो चलिए हम दूसरी परिभाषा की ओर बढ़ते हैं। तो दूसरी परिभाषा भौतिक कल्याण संबंधी परिभाषाएं कहलाई, कहलाई जाती हैं और इन्हें किसने दिया? तो मार्शल ने दिया। इनके अनुसार धन से कल्याण तक पर जो जोड़ दिए जाते हैं उसे इन्होंने क्या कर दिया? रोका। और इन्होंने कहा कि the study of mankind in the ordinary business of life, capital is the part of wealth which is devoted to obtaining further wealth. इसका मतलब ये था कि मनुष्य का एक समाज में रह रहा है, भौतिक कल्याण के लिए कार्य करता है, सिर्फ धन अर्जन नहीं होता है। समाज में हर दर्जे, हर दायरे के लोग रहते हैं, अमीर भी होते हैं, मध्यम भी होते हैं और गरीब भी होते हैं, तो सब मिलजुल के कार्य करते हैं। तो इसके अंतर्गत जब कोई सिर्फ अमीर हो रहा है तो ये इसका तात्पर्य ये नहीं है कि वो निम्न वर्ग को नहीं देखेगा, तो उसके आधार पर कार्य किया जाता है, भौतिक कल्याण के लिए किया जाता है। अगली जो परिभाषा दी गई वो दुर्लभता और चयन के आधार पर दी गई और ये परिभाषा दी थी रॉबिन्स ने। क्या दिया था? इन्होंने कहा कि अर्थशास्त्र क्या है? एक चयन का विज्ञान है। तो पहले आप लोग देखते हैं क्या है ये दुर्लभता संबंधी परिभाषा। इन्होंने कहा अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो मानव व्यवहार को दिए गए लक्ष्यों और वैकल्पिक उपयोग वाले दुर्लभ साधनों के बीच संबंध के रूप में अध्ययन करता है। अब ये क्या कहा जा रहा है? मानव के व्यवहार में लक्ष्यों और दुर्लभता, इन्होंने ये क्या कहा, एक तरह से एक सटीक परिभाषा दी। इन्होंने एक सटीक परिभाषा कैसे दी? क्योंकि अर्थशास्त्र क्या कहा जा रहा था? धन का विज्ञान। अर्थशास्त्र कहा जा रहा था कि मानव कल्याण का विज्ञान। लेकिन यहाँ एक चीज जो थी इन दोनों परिभाषाओं में गौण हो गई थी। वो गौण क्या थी? वो विलुप्त हो रही थी। वो क्या थी? वो ये थी कि मनुष्य कहाँ रहता है? पृथ्वी में और प्रकृति के अंदर रहता है। अब मनुष्य की इच्छाएं क्या है? असीमित, अनलिमिटेड। हमारी इच्छाओं का कोई अंत ही नहीं है, परंतु हमारे जो साधन है वो लिमिटेड है, बिल्कुल सीमित है। तो उन्हीं असीमित साधनों के बीच, उन्हीं दुर्लभताओं के बीच जो हम चयन करते हैं कि हम कैसे उत्पादन करें, कैसे उपभोग करें, उन सभी क्रियाओं को कैसे क्रियान्वयन करें, ये कहा जाता है अर्थशास्त्र। तो एक तरह से सटीक परिभाषा दी गई किसके द्वारा? रॉबिन्स के द्वारा। अगले जो परिभाषा दी गई वो दी गई विकास के आधार पर, विकासोन्मुख परिभाषा, जो किसने दिया? सैमुअल्सन ने। ये क्या कहे जाते हैं? ये आधुनिक अर्थशास्त्री कहे जाते हैं। इनके अनुसार अर्थशास्त्र समस्त आर्थिक साधनों द्वारा मानव की वर्तमान एवं भविष्य की आवश्यकताओं को संतुष्ट करने का अध्ययन है। ध्यान दें बच्चों, अर्थशास्त्र समस्त आर्थिक साधनों द्वारा मानव की वर्तमान एवं भविष्य की आवश्यकताओं को, किसकी आवश्यकताओं को? भविष्य की आवश्यकताओं को संतुष्ट करने का साधन है, जिसके अंतर्गत दुर्लभ तथा वैकल्पिक उपभोग के योग्य साधनों द्वारा मानव एवं समाज की विभिन्न आवश्यकताओं को संतुष्ट करने का प्रयास किया जाता है। तो इस प्रकार बच्चों, हम लोगों ने देखा कि अर्थशास्त्र की परिभाषा को चार भागों में बांटा गया। ये आपको अच्छे तरह से याद करना है कि ये चार भाग क्या थे। एक था कि धन के आधार पर, दूसरा था भौतिक कल्याण, तीसरा था दुर्लभता और चुनाव चयन के आधार पर, और आखिरी था विकास के आधार पर। तो इस प्रकार हमने देखा कि अर्थशास्त्र के अंतर क्या आए, धन से लेकर वो कहाँ पर आकर रुका कि हमें ऐसा चुनाव करना है जो विकास की ओर लेके जाए। तो अब अर्थशास्त्र की समस्या है क्या, किन समस्याओं के साथ आता है? तो आपने पढ़ा है बच्चों, पिछली कक्षाओं में मैंने बताया है कि हम मुख्यतः जब किसी अर्थव्यवस्था की समस्याएं आती हैं तो उसमें तीन प्रकार की समस्याएं आ जाती हैं। एक समस्या आती है उत्पादन क्या करना है, उत्पादन कैसे करना है और उत्पादन किसके लिए करना है। तो इन तीन समस्याओं के साथ जो एक चीज़ निकल कर आती है वो निकल कर आती है क्या? स्कैरसिटी, दुर्लभता। तो हमारी जो आर्थिक समस्या है वो मुख्य समस्या क्या है? स्कैरसिटी। हमारे पास जो रिसोर्सेस हैं, चाहे वो लैंड है, लेबर है और जो भी एंटरप्रेन्योर्स हैं, वो जो भी चीज़ है वो सब क्या है? लिमिटेड है। और हमारी इच्छाएं क्या हैं? असीमित। हम इन सभी चीज़ों को पूरा करने में क्या लगे हुए हैं? बस लगे हुए हैं। तो यहाँ पे क्या हो रही है, एक समस्या आती है कि इस दुर्लभता से हम अपने लिए कैसा चयन करें और हम किस प्रकार अपना जीवन यापन को आगे चलाएं। इसकी अगली जो भाग आती है, देखिए क्या है, हमारे पास जो रिसोर्सेस है, लिमिटेड स्केयर रिसोर्सेस, हमें क्या करना है? प्रोडक्शन करना है। वो क्या है? Unlimited wants and needs. Means the economic problem is to match limited resources to unlimited wants and needs. इसका तात्पर्य क्या हुआ बच्चों, आप स्वयं में आकलन कर सकते हैं।
इसका आकलन आप कैसे कर सकते हैं? आप एक बच्चे हैं, आप उसी से देख सकते हैं कि आपकी कितनी ज़रूरतें हैं, आपकी जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, आपकी जो इच्छाएं हैं, क्या वो लिमिट है? आपकी इच्छाएं क्या करती हैं? और बढ़ती जाती हैं, बढ़ती ही जाती हैं। तो क्या ये सभी पूरे हो पाएंगे? तो इन इच्छाओं को पूरा करने के लिए हम कहाँ से प्रयोग करते हैं? अपने प्राकृतिक संसाधनों का ही प्रयोग करते हैं। तो इसी का अध्ययन किया जाता है कहाँ? अर्थशास्त्र में। तो इस प्रकार बच्चों हम लोगों ने देखा कि अर्थशास्त्र की जो ये पूरी प्रक्रिया हुई वो कैसे हुई, उसके अंतर्गत क्या आया? तो उसके अंतर्गत आया कि जो स्कैरसिटी थी, तो उस उस स्कैरसिटी में हमें क्या करना है? चुनाव करना है और भविष्य के लिए विकास करना है। तो इस प्रकार ये कार्य करता है। अब इसके अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण बिंदुएं आती हैं, कुछ टर्म्स हैं Economics के। अब वो क्या है? वो है उपभोग, उत्पादन, विनिमय, वितरण और बचत। मैंने क्या क्या नाम लिया? उपभोग क्या है, उत्पादन क्या है, विनिमय क्या है, वितरण क्या है और बचत क्या है। अब बच्चे आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं ये दीज ये सभी Economics के टर्म हैं। क्या है, चलिए फिर से देखते हैं हम लोग। क्या होते हैं? कंज्यूमर होते हैं, प्रोड्यूसर होते हैं, इन्वेस्टर होते हैं। दूसरा क्या करते हैं हम लोग? सेविंग करते हैं और उसका क्या करते हैं? एक्सचेंज करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। ये सारे काम हम करते हैं। कहाँ करते हैं? अर्थशास्त्र में करते हैं। यानी जैसे ही हमने नाम लिया प्रोड्यूसर और कंज्यूमर, ये दोनों एक दूसरे से कोरिलेट कर रहे हैं, क्योंकि दोनों एक दूसरे के बिना चल ही नहीं सकते। और ये आर्थिक क्रिया की जो बातें कर रहे हैं इसके अंतर्गत यही आ रहे हैं। कौन आ रहे हैं? प्रोड्यूसर और एक कंज्यूमर। ये काम कैसे करेंगे प्रोड्यूसर और कंज्यूमर? तो बच्चों आप अच्छी तरह से जानते हैं कि हम सभी क्या हैं, हम यानी कि मनुष्य जो क्या है, एक तरह से क्या है, वो कंज्यूमर है, और जो बनाने वाले हैं वो भी मनुष्य है, प्रोड्यूसर है। तो अभी कंज्यूमर और प्रोड्यूसर में डिफरेंस क्या हुआ? उपभोक्ता और उत्पादकता में क्या अंतर हुआ? उपभोक्ता का अर्थ क्या हुआ? जो जिस सामान का उपभोग करता है। अब उपभोग का क्या तात्पर्य है? उपभोग का तात्पर्य आप ये सिर्फ नहीं लगा सकते कि आपने किसी सामान को खरीदा और उसे खा लिया तो वो आपने उसका उपभोग किया। आप मुझे अपनी कक्षा में देख रहे हैं और कक्षा के साथ साथ आप जो क्लास ले रहे हैं तो आप इसका क्या कर रहे हैं? उपभोग कर रहे हैं। यहाँ इससे आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं। या हम जितने भी सामान को अपने रोज दिनचर्या में प्रयोग करते हैं वो किसके अंतर्गत आता है? उपभोग। तो ये जो चीज़ें उपभोग होती हैं कैसे करते हैं हम लोग? उसको कोई बनाता है तो वो बनाने वाला क्या कहलाया? प्रोड्यूसर।
जब कोई सामान बना तो उसको खरीदने वाला चाहिए या फिर खरीदने वाला चाहिए तो उसको बनाने वाला चाहिए। तो इस तरह एक दूसरे के साथ ये क्या करते हैं, सामंजस्य स्थापित करते रहते हैं। फिर अगला है क्या, इन्वेस्टर। तो इन्वेस्टर क्या है, इन्वेस्टर क्या करता है, कहीं भी इन्वेस्ट करता है, निवेश करता है और उसके द्वारा इन सभी सामानों का क्या किया जाता है, बनाया जाता है। अगली है, इसके अंतर्गत आती है कि हम क्या करते हैं, बचत करते हैं। बचत कब करते हैं? जब हम अपनी आर्थिक क्रियाओं के द्वारा जो धन का अर्जन करते हैं और हमारी आवश्यकताओं से पूरी हो जाती है तो हम उसका कुछ भाग कहाँ पे ले जाते हैं, सेविंग की ओर, क्योंकि फ्यूचर के लिए। और इसी में मैंने कहा भी कि इन्वेस्ट करते हैं। तो इन्वेस्ट क्यों कर रहे हैं? इन्वेस्ट इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारा क्या हो सके, पूंजी निर्माण हो सके और लाभ हो सके। तो इस प्रकार अर्थशास्त्र में ये आर्थिक समस्याएं पूरी तरह से क्या होती हैं, घिरी रहती हैं और ये सारे कार्य होते हैं। चलिए बच्चों, ये जो मैंने आर्थिक क्रिया को आप लोगों को समझाया, इसे एक फ्लो चार्ट के द्वारा समझते हैं। तो चलिए फ्लो चार्ट को देखते हैं। देखिए, अर्थशास्त्र का सार क्या है, क्या है ये अर्थशास्त्र? आप देख सकते हैं कि सबसे ऊपर में लिखा हुआ है चयन की समस्या। सबसे बड़ी समस्या क्या आई? चयन। अब चयन की समस्या कौन करेंगे बच्चों? दोनों करेंगे, उपभोक्ता भी करेंगे और उत्पादन करने वाले भी करेंगे। अब चयन की समस्या में क्या है कि आवश्यकताएं कैसी हैं, हमें हमें क्या आवश्यक है, क्या आवश्यक चीज़ें हैं। तो आवश्यकताएं, उसी आवश्यकताओं में क्या हो जाएंगे, ये हमारे साधन क्या है, असीमित। और असीमित साधनों में तीव्रता में अंतर आती है। हमारी जो आवश्यकताएं हैं वो तीव्र अंतर हो जाता है। इसको आप कैसे समझ सकते हैं? इसको बहुत अच्छे से समझ सकते हैं कि जब हमारे मार्केट में किसी भी सामान का ट्रेंड बन जाता है, आप बच्चे हैं बहुत अच्छे से समझ आ रहा हो, मान लीजिए कि आप एक पेन यूज कर रहे हैं और मार्केट में कोई नया पेन आया, तो आप क्या करते हैं बच्चे, अट्रैक्ट होके उस पेन को छोड़कर जो आप पहले से कंज्यूम कर रहे थे उसे छोड़कर एक नए पेन को खरीदने के लिए चले जाते हैं। इसका एक जो उदाहरण हम हर एक सामान पे लेते हैं, तो क्या होता है, हमारा अं-, तुरंत अंतर आ जाता है। तो अंतर आने से क्या हुआ, जिसके कारण हमारे डिमांड में क्या होगी, फ्लेक्सिबिलिटी आएगी, वो कभी बढ़ेगा कभी घटेगा। तो इसके कारण अर्थशास्त्र में उस पर क्या किया जाता है, कार्य करते हैं और हमें समस्या का सामना करना पड़ता है। अगली जो भाग है, जो तीव्रता में अंतर आई, उससे क्या हुआ, चयन की समस्या आ गई। अब हमने चयन करना प्रॉब्लम फिर से खड़ा हो गया और वही चमन-, चयन की समस्या में हम ऊपर बढ़े कि हम वैकल्पिक उपयोग, हो सकता है वो ज़्यादा कीमती हो तो हम वैकल्पिक उपयोग की ओर जाएंगे। फिर वही बातें आ गई कि हमारा क्या हो गया, प्रोड्यूसर के लिए साधन क्या है, असीमित है, दुर्लभ है और उसका वैकल्पिक के रूप में प्रयोग करेगा। तो ये जो फ्लो चार्ट है ये बता रहा है कि ये Economics में कैसे काम कर रहे हैं और ये जो पूरी क्रिया हुई इसी के आधार पर हम जान सकते हैं किसका उदय हो गया, अर्थशास्त्र का। तो जैसे कि बच्चों मैंने अभी आपको बताया कि जो चयन की समस्याएं आई वो कहाँ से आई, वो वही हुई कि हमारे संसाधन दुर्लभ है, हमारी जो इच्छाएं हैं वो तीव्रता से बदल रही हैं। तो बच्चों हम लोग देखते हैं कि आखिर ये जो बातें हो रही हैं वो किसके अंतर्गत हो रही हैं। तो मैंने अभी तुरंत आपको बताया है कि अर्थशास्त्र के अंतर्गत कौन कौन आ रहे हैं। हम लोग फिर से देखते हैं उसे। उसके अंतर्गत क्या आया? उत्पादन, उपभोग, निवेश और वितरण। मैंने अभी बताया कि किसी भी वस्तु का क्या करेंगे हम लोग? उत्पादन करेंगे, और उन्हीं वस्तुओं का क्या होता है? उपभोग होता है, और इस वस्तु को बनाने के लिए निवेश किया जाता है और उसका वितरण किया जाता है। तो बच्चों आगे हम लोग देखते हैं कि ये जो हम लोग उत्पादन की बातें कर रहे हैं, आप लोग अपनी पिछली कक्षाओं में अच्छी तरह से पढ़ चुके हैं कि उत्पादन किया जो जाता है उसके क्या कारक होते हैं। थोड़ा याद करें आप सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं तो उत्पादन के क्या क्या कारक हैं। आप लोगों को कक्षा में अच्छी तरह से समझाया गया होगा कि किसी भी सामान को बनाने के लिए मुख्यतः किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। तो वो घर जो कारक हैं वो इसे हम लोग देखते हैं। क्या है? भूमि, श्रम, पूंजी, उद्यमी। ये है क्या? जब हम किसी भी सामान के उत्पादन की बात कर रहे हैं तो उत्पादन के लिए अति आवश्यक चीज़ें क्या हो जाती हैं? सबसे पहली भूमि होती है, उसके बाद क्या होता है? श्रम, पूंजी, उद्यम और संगठन। तो इसका एग्जाम्पल से हम लोग समझ सकते हैं कि बच्चों मान लीजिए आप अपनी कक्षा में बैठ के पढ़ रहे हैं, तो आपके जो कक्षा में बैठ के आप पढ़ रहे हैं वहाँ पे आप किस में बैठे हुए हैं? बेंच में बैठे हैं। यानी बेंच का क्या किया गया? उत्पादन किया गया। कैसे किया गया? तो बेंच के उत्पादन के लिए क्या बेंच को हम लोगों ने हवा में बनाया? बिल्कुल नहीं। उसे बनाने के लिए क्या आवश्यक पड़ी? भूमि की चर्चा हो रही है अभी। भूमि यानी उसे बनाने के लिए हम लोगों ने क्या किया? लकड़ी चाहिए था हम लोगों को। बिना लकड़ी के क्या ये वो बेंच बन सकते थे? लोहे चाहिए थे हम लोगों को, उसके बिना क्या वो काम हो सकता था? नहीं हो सकता था। तो यानी भूमि का तात्पर्य है कि जो प्राकृतिक संसाधन के द्वारा जो हम जिन चीज़ों को ले रहे हैं उसके अंतर्गत भूमि आता है। भूमि का तात्पर्य ये ना समझे कि सिर्फ लैंड होता है, यानी प्रकृति के द्वारा। तो यानी कि जो हमने वो कहाँ से लिया? जंगल से लिया लकड़ी, और उसको बनाने के लिए हमें क्या चाहिए था? एक रूम या एक एरिया चाहिए था जहाँ उसे बनाया गया, इस बेंचेज को बनाया गया। अब बच्चों आपको ये ध्यान देना है कि ये जो बेंच बने इसके लिए क्या चाहिए था हमें? क्या बिना लेबर के ये बन सकता था? बिल्कुल नहीं बन सकता था। किसकी आवश्यकता पड़ी? लेबर की। और इन सभी चीज़ों की आवश्यकताओं में क्या चाहिए? क्या हम जंगल से ऐसे लकड़ी काट के ले आएंगे क्या? बिल्कुल नहीं। लकड़ी तो हम काट ही नहीं सकते, हमें टिम्बर से जाकर उसे लकड़ी को खरीदना था, यानी हमें पूंजी चाहिए थी। और इन सारे कार्यों को कौन कर रहा था? उद्यमी या संगठन। तो यानी किसी भी वस्तु के उत्पादन के लिए इन चीज़ों का होना अति आवश्यक है। क्या चाहिए हमें? भूमि चाहिए सबसे पहले, पूंजी श्रम चाहिए, फिर उद्यमी और संगठन चाहिए। इन सभी चीज़ों में जो सबसे महत्वपूर्ण तथ्य रखता है वो रखता है पूंजी और श्रम।
क्यों मैंने ये कहा? मैंने ये इसलिए कहा कि मान लीजिए आपके पास लैंड है, सब कुछ है और पैसा ही नहीं है, पूंजी ही नहीं है, तो क्या आप किसी वस्तु के उत्पादन के लिए सोच सकते हैं? बिल्कुल नहीं सोच सकते। तो इसलिए इसकी ज़रूरत पड़ती है। अब बच्चों ये प्रश्न होता है कि मैंने इसकी चर्चा क्यों की, आखिर इसकी चर्चा की आवश्यकता क्यों? क्योंकि आपने पिछली कक्षा में पढ़ लिया है। तो इसकी चर्चा की आवश्यकता इसलिए पड़ी कि ये जो आर्थिक क्रिया होती है वो कैसे हो रही है, पूरी जो पूरी इकोनॉमिक सिस्टम वर्क कर रही है, किसी भी सामान का प्रोडक्शन हो रहा है, उसका हम कंज्यूम कंजम्पशन कर रहे हैं, वो क्यों कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं। तो इसे समझने के लिए हम लोग एक चार्ट बनाते हैं। चलिए बच्चों, हम आर्थिक क्रिया को समझने के लिए इस चार्ट पे काम करते हैं। ये एक फ्लो चार्ट है, आप ये राष्ट्रीय आय में भी पढ़ेंगे, परंतु आज हम लोग समझते हैं। मैंने क्या लिया है, एक भाग लिया है प्रोड्यूसर और दूसरा लिया है हाउस होल्ड। प्रोड्यूसर यानी जो उत्पादन कर रहे हैं, हाउस होल्ड यानी क्या कर रहे हैं, वो उपभोग कर रहे हैं। तो जब भी कोई प्रोड्यूसर किस मार्केट में आएगा किसी सामान को बनाने के लिए, तो वो क्या करेगा, सामान कहाँ वो बनाएगा? वो जो भी सामान बनाने के लिए जिन कारकों का प्रयोग करेगा वो किससे लेगा? हाउस होल्ड से लेगा। क्या लेगा वो? देखिए मैंने अभी बताया आपको, किसी भी सामान के उत्पादन के लिए भूमि, पूंजी, श्रम, उद्यमी और संगठन की आवश्यकता होती है। तो प्रोड्यूसर कहाँ से ले रहा है? प्रोड्यूसर कहाँ से लेगा इसको? हाउस होल्ड से लेगा। तो जब ये हाउस होल्ड से इसे ले रहा है तो किसे दे दिया? प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर ने दिया, सॉरी, हाउस होल्ड ने किसे दिया? प्रोड्यूसर को। ये किसके पास आया? प्रोड्यूसर। और प्रोड्यूसर इन सभी सामानों का प्रयोग करके क्या बनाएगा? इसके बदले वो सामान एवं सेवा का भुगतान करेगा। यहां आपको समझना है कि ये जो फ्लो चला, सामान के बदले सामान, ठीक है। अब क्या होगा? अब Economics में ये होगा कि प्रोड्यूसर ने हाउस होल्ड से क्या लिया? भूमि लिया, पूंजी ली, श्रम लिया, उद्यमी और संगठन सब लिए। तो क्या इनके बदले ये कुछ पे करेंगे, कुछ देंगे? बिल्कुल देंगे। हाउस होल्ड आपको फ्री में देने के लिए नहीं बैठा है, तो क्या देंगे? अब प्रोड्यूसर इसके बदले में क्या करेगा? मनी फ्लो करेगा, कुछ तो पे करेगा ना। तो बच्चों, भूमि जो लगती है उसके लिए हमें क्या देना पड़ता है? भूमि के लिए हमें लगान देना पड़ता है। यानी भूमि के बदले हमें क्या मिल रहा है? लगान, रेंट।
यानी हमने जो भूमि लगाई उसके बदले हमें क्या मिलेगा? रेंट। और जिसने कैपिटल लगाया था उसके बदले उन्हें क्या मिलेगा? इंटरेस्ट मिलेगा। तो यानी यहाँ क्या होगा? ब्याज। और जो श्रम, लेबर जो काम करते हैं उन्हें क्या मिलता है? वेजेस एंड सैलरी, यही मिलते हैं। तो यानी यहाँ उन्हें क्या मिलेगी? मजदूर मजदूरी मिलेगी, या फिर हम लोग कह सकते हैं कि वे, वेतन मिलेगा। अगला है उद्यमी और संगठन जो काम करते हैं वो किस लिए काम करते हैं? वो अपने लाभ के लिए काम करते हैं, तो यानी उन्हें क्या मिलेगा? लाभ मिलेगा। यानी प्रोड्यूसर ने हाउस होल्ड से लिया और इसे दे दिया। अब क्या है, प्रोड्यूसर ने जब इससे लिया था तो क्या बनाया था? सामान और सेवा का भुगतान किया, ठीक है। यानी हमें एक प्रोडक्ट बन के आया, हमारे सामने क्या आ गया? एक प्रोडक्ट बनकर आया। तो इस प्रोडक्ट को वो क्या करेगा? क्या वो बना के अपने फैक्ट्री में रखेगा? नहीं, वो किसके लिए बनाया है? हाउस होल्ड के लिए बनाया है। तो हाउस होल्ड कैसे खरीद सकते हैं उसे? उसके पास पैसे होने चाहिए ना। तो उनको पैसे कहाँ से मिले बच्चों? उसको पैसे यहाँ से मिले। यहाँ मनी का फ्लो हुआ, सामान आपने दिया और सामान का फ्लो हुआ, और यहाँ से जैसे ही भूमि के बदले हाउस होल्ड को क्या मिल गया? ये सारी चीजें मिली। कैसे? एज अ मनी। पैसा आ गया अब इनके पास। तो जब इनके पास पैसे आएंगे तो अब इन्हीं पैसों से वो फिर सामान खरीदेगा, और किसे खरीदेगा? प्रोड्यूसर से खरीदेगा। तो इस प्रकार Economics की जो ये बातें हम लोग कर रहे हैं कि चयन का विज्ञान हो रहा है, पूरी आर्थिक क्रियाएं चल रही हैं, तो ये आर्थिक क्रिया किस प्रकार चली? इस प्रकार चली। तो जहां तक उम्मीद है बच्चों आप इस फ्लो को अच्छे से समझ गए होंगे। इसका हम लोग गहन अध्ययन जब हम लोग राष्ट्रीय आय पढ़ेंगे मैक्रो Economics में, तब इसको हमें जानना है, ये और अच्छे से जानना है आप लोग। तो बच्चों अब हम लोग जानते हैं कि आगे कि आखिर जो अर्थशास्त्र की बातें कर रहे हैं हम लोग, तो अर्थशास्त्र की जो क्रियाएं संपन्न हुई वो इस प्रकार से हुई। तो बच्चों आगे देखते हैं कि अर्थशास्त्र जो हम लोग पढ़ रहे हैं बार बार, उनको कितने क्षेत्रों, कितने भागों में बांटा गया है। तो बच्चों इस तरह आपने देखा कि आर्थिक क्रिया कैसे कार्य कर रही है। इसी के आ, के आधार पे जब हम आगे अध्ययन करेंगे तो देखेंगे कि अर्थशास्त्र को कितने भागों में बांटा गया है। तो अर्थशास्त्र को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। अर्थशास्त्र का क्या भाग है? पहला भाग है व्यष्टि अर्थशास्त्र और दूसरा है समष्टि अर्थशास्त्र। अब यह है क्या व्यष्टि अर्थशास्त्र? व्यष्टि अर्थशास्त्र यानी इंग्लिश में माइक्रो Economics, समष्टि अर्थशास्त्र मैक्रो Economics.
वर्ड्स के ही अंदर सब कुछ इंक्लूड है। माइक्रो यानी छोटी, मैक्रो यानी बड़ी। तो अर्थशास्त्र की जो छोटी छोटी इकाइयों का अध्ययन जिस अर्थशास्त्र के अंतर्गत करते हैं वो कहलाता है व्यष्टि अर्थशास्त्र। और जिस अर्थशास्त्र के अंदर हम बड़ी इकाइयों का अध्ययन करते हैं वो कहलाता है व्यष्टि अर्थशास्त्र। अब ये छोटी इकाइयाँ और बड़ी इकाइयाँ क्या हैं? छोटी इकाइयाँ हुई कि जिसके अंतर्गत हम अपने व्यक्तिगत यानी एक व्यक्ति का, एक फर्म का, इन सभी चीज़ों का जो अध्ययन कर रहे हैं, एक व्यक्तिगत कंपनी की बातें कर रहे हैं, तो ये सारा अध्ययन किसके अंतर्गत आ रही है? ये आ रही है सब व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत। और समष्टि के अंतर्गत क्या आ रही है? जब हम एक पूरे देश की बातें कर रहे हैं, पूरे देश के निवेश की बातें कर रहे हैं, राष्ट्रीय आय की बातें कर रहे हैं, तो ये कहाँ होती है? ये होती है समष्टि अर्थशास्त्र में। तो बच्चों, आपको इस अध्याय में इसके बहुत गहन अध्ययन की ओर नहीं जाना है, क्योंकि आपके ट्वेल्थ में ऑलरेडी ये दो भागों में बटा हुआ है, एक है व्यष्टि अर्थशास्त्र और दूसरा समष्टि, जिसका आपको अध्ययन वहाँ करना है। तो आज सिर्फ एक परिचय था। तो इस प्रकार बच्चों, हम लोगों ने आज की कक्षा में क्या पाया? हम लोगों ने आज की कक्षा में पाया कि अर्थशास्त्र क्या है, उसकी परिभाषाएं किस प्रकार दी गई और आर्थिक क्रियाएं हो कैसे रही हैं और इनकी समस्याएं क्या हैं। इन्हीं सभी का आकलन हमने अपने इस अध्याय में किया है। मैं फिर आपके समक्ष अगले इसी अध्याय के अगले भाग के साथ प्रस्तुत होंगी, जिसमें जानना है कि सांख्यिकी क्या है और उसका महत्व क्या है। उम्मीद है बच्चों आपको मेरी कक्षा बहुत अच्छे से समझ आई होगी। इसे आप पुनः अपने पुस्तक में पढ़ें और अच्छी तरह से समझ आएगी। हम लोग पुनः मिलते हैं अपने अगली कक्षा में। धन्यवाद।